नवस्कार आप देख रहे हैं टैलेंटेड इंडिया और मैं हूँ राहूलतिबारी विशुकप 2019 का अगाज हो चुका है और इसके साथ ही क्रिकेट का हुमार विशुभर के क्रिकेट प्रेमियो के सिर्पर चड़कर बूल रहा है ऐसे में बॉलिवड जगत भी क्रिकेट के उस अध्याय से अधूरा नहीं है बॉलिवड में साहाथ के दशक से ही कई ऐसे फिल्में बनी जिनकी प्रिष्ट भूमी क्रिकेट पर आधारित थी आखिर वो कौन से फिल्म है जिन में क्रिकेट को दिखाया गया या वे फिल्में जो क्रिकेट के बारे में हमें कुछ न कुछ बताती है आए दिखाते हैं आपको हमारी इस खास पिशकश में लव मैरिज क्रिकेट पर आधारिच फिल्मों की अधिबात की जाए तो इस तरह की पहली फिल्म थी 1969 में बनी लाव मेरिज जो बड़े परदे पर रिलीस हुई थी इस फिल्म में देवानंद ने एक क्रिकेटर की भूमी का निभाई थी फिल्म में क्रिकेट की वज़ह से देवानंद और माला सिनहा के बीच प्यार की शुरुआत होती है इस तरह इस फिल्म में क्रिकेट आकर शनका केंद्र था मोहन कुमार के निदरिशन में बनी फिल्म आल राउंडर में कुमार गौरव और रतियक निहूतरी मुख्य भूमी का में थे फिल्म के कहाने ऐसे क्रिकेटर की है जिसे कंट्रोवर्सी में फसा दिया जाता है इससे उसके करियर को भी नुकसान पहुँचता है क्रिकेट प्रेम किसी से छुपा नहीं है ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर चल तो नहीं पाई लेकिन इसने इंडस्री में बदलाव और सार्थक विश्यों पर बनने वाली फिल्मों के लिए बेंचमात सेट किया लगान आशितोष गुवारिकर की फिल्म लगान बॉक्स ओफिस पर ब्लॉक्पस्टर साबित हुई थी। लगान फिल्म को दर्शकों ने काफी पसंद किया था। इस फिल्म को आसकर के लिए नामित भी किया गया था। इस फिल्म की कहानी भी क्रिकट की प्रश्ट भूमी पर ही जैन कुली के मेन कुली में इस फिल्म में एक बच्चे कै क्रिकेट के प्रती प्रेम को दरशाया गया है हालांकि इस फिल्म को बॉकस उफिस पर अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला लेकिन फिर भी इसे टेले विजन पर काफी प्रस tahu इंTw qualche में फिल्म की कहानी मैच फिक्सिंग पर केंदरू थे, इसमें इमरान हाशमी क्रिकेट के सेट्टेबाज की भूमिका में थे यह फिल्म पिछले कुछ दश्चकों से क्रिकेट को प्रभावित करने वाले डार्क सीक्रेट्स को उजागर करने का प्रयास करती है विक्ट्री इस फिल्म में हर्मन बावेजा, अब्रित राव और अनुपम खेर जैसे सितारे थे क्रिकेट की प्रिष्ट भूमी परवनी है फिल्म बॉक्स ओफिस पर बुरी तरह से फ्लॉप भी थी पठियाला हाउस, अक्षे कुमार, रिशी कपूर, डिंपल कपाडिया और अनुश्का शर्मा स्टारर फिल्म पठियाला हाउस इंग्लेंड में भारती मुल्के क्रिकेटरों को एक अलग तरह से प्रिजेंट करती है फिल्म में क्रिकेट के लिए जुनून को दिखाया गया है, जिसे अक्षे कुमार ने बहुभी निभाया है मुई बॉक्स ओफिस पर खास प्रजर्शन नहीं कर पाई थी, लेकिन फिर भी समिक्षकों ने इस फिल्म को काफी जराहा था परारी की सबारी इस फिल्म में शर्मन जोशी और बोमन इरानी मुख्य भूमिकावे थे फिल्म की कहानी के ऐसे पिता की है, जो अपने बेटे के क्रिकेट के सफने को पुरा करने के लिए सब कुछ करने को तियार होता है इस फिल्म में पिता पुत्र के रिष्टे को क्रिकेट के नजरिये से भी दिखाया गया था इसके अलावा ज़िदी बात करें तो क्रिकेट के उपर कई सारी फिल्म में बनी हैं जिन में महेंदर सिंधोनी की बायोपिक, दिल बोले हडिपा, अजर जैसे फिल्म में भी शामिल है क्रिकेटर सचिन तैंदूलकर पर एक डॉक्यूमेंटरी फिल्म भी बनाई गई थी जिसे काफी सफलता मिली थी Special Report, Talented India